Problems एर Solution ता, Askrita, Know Your Faith ये संबंद प्रबल आकर्शन पैदा करता है, जिसकी कुंडली में मंगल शुक्र एक साथ होते हैं, दुनिया के तमाम लोग उनकी तरफ आकर्शित होते हैं और ये काम भाव में Sexual Desires को बढ़ा देता है, चरित्र वाले पार्ट पर असर डाल देता है अगर ये संबंद शुब हो, तो व्यक्ति अत्यंत आकर्शक बड़ा अट्रेक्टिव और रोमांटिक स्वभाव का प्रेमी स्वभाव का होता है और अगर ये संबंद नकारात्मक प्रभाव दे रहा है निगेटिव असर दे रहा है तो व्यक्ति चरित्रहीन होता है और कामुक होता है देखिए मंगल शुक्र का संबंद अगर कुंडली में है आपके तो हो सकता है आप बड़े अट्रेक्टिव हों आप बड़े धनवान हों लेकिन आपको अपने चरित्र को बचा करके रखना होगा उल्टे सीधे आकर्शन में पढ़ने से बचना होगा अगर आप इसके नकारात्मक प्रभाव को समाप्त करना चाहते हैं तो सो मुवार का उपवास रखें साथी साथ प्याज, लहसुन और अदरक का कम से कम प्रियोग करें तो इसका नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन पर नहीं पढ़ेगा इस आड को स्केप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान, प्रॉब्लम्स से सल्यूशन तब, एल्टर तब, नो यॉर फेट मंगल और शनी का जो संबंद है, वो विस्फोट का संबंद है मंगल मतलब आग, शनी का मतलब हवा, वायू तो आग और हवा के मिलने से विस्फोट होता है और अगनी शक्ती का ये बड़ा संयोग माना जाता है जीवन में फायर बढ़ा देता है अगर कुंडली में मंगल शनी का संबंद प्रभावशाली है तो वियक्ती को दुरघटना से, शल्ल चिकित्सा से बचना चाहिए और जीवन में टेररिजम का आतंक का सामना भी ऐसे लोगों को करना पड़ता है मंगल और शनी का संबंद जीवन में दुरघटना, सरजरी, टेररिजम, अपराद जैसी समस्याएं पैदा कर देता है अगर ये संबंद अनुकूल हो, फेवरेबल हो, तो व्यक्ती तेजी से उचाई पर जाता है एकदम तेजी से बहुत उचाई पर सफलता में पहुँच जाता है लेकिन उसकी मृत्यू बिलकुल अचानक हो जाती है अगर ये संबंद आपकी कुंडली में है और नकारात्मक है तो मंगल वार और शनी वार को हनुमान जी की विधी पूर्वक का पूर जला करके आरती करिए हनुमान जी से प्रातना करिए आपको निश्चित रूप से लाब होगा आपको मिलेगा भविश्य से जुड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए आइस्टो तक एप और चिटकी में जुड़े इंडिया के बेस्ट एस्ट्रॉलोजर से